अब हम करेंगे क्वेश्चन सेवन का पार्ट टू। इसमें हमें फाइंड करना है कॉट स्क्वायर थीटा। ओके, तो कॉट स्क्वायर थीटा फाइंड करने के लिए पहले हमें कॉट थीटा पता होना चाहिए। कॉट थीटा क्या होता है, देखो लाला आया लाया कच्चे कच्चे आम, तो ये हो गया साइन कॉस टेन, टेन का उल्टा कॉट, यानी कि टेन क्या है लंब बटे आधार, तो कॉट क्या हो जाएगा आधार बटे लंब, ये हो गया आधार बटे लंब। अब हमें क्या करना है, देखो हमें पता चल गया कि कॉट थीटा हमारा सात बटे आठ है। कैसे, ये देखो आधार क्या है यहाँ पर सेवन, ठीक है, आधार क्या है यहाँ पर सेवन, तो यहाँ लिख दिया सेवन, और लंब क्या है हमारा आठ, है ना, आधार बटे लंब क्या होता है कॉट, तो ये हमारी वैल्यूज आ गई। अब इसमें कह रहा है कि कॉट स्क्वायर थीटा बताओ, तो कॉट स्क्वायर थीटा, कॉट की वैल्यू क्या है सेवन बाई एट, तो यहाँ पर सेवन बाई एट का कर देंगे वर्ग, ठीक है, सात का वर्ग फोर्टी नाइन, आठ का वर्ग चौंसठ, ठीक है, आ गया हमारा आंसर। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, हमें कॉट स्क्वायर थीटा फाइंड करना था, जिसके लिए पहले हमें पता होना चाहिए कि कॉट थीटा क्या है। तो कॉट थीटा क्या है यहाँ पर आधार बटे लंब, ये देखिए ये हमारा फिगर है, आधार बटे लंब, आधार बटे लंब यानी कि सात बटे आठ। कॉट थीटा हमें पता चल गया तो कॉट स्क्वायर थीटा हमने निकाल लिया। सिर्फ यहाँ पे वर्ग डालना था, सात का वर्ग फोर्टी नाइन और आठ का वर्ग चौंसठ, ठीक है। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।